यमुना एक्सप्रेस वे पर हादसे में जिंदा जल गए पांच लोग। उत्तर प्रदेश में मथुरा के पास यमुना एक्सप्रेस वे पर सोमवार को आज आगरा से नोएडा की तरफ जाते हुए एक वोल्वो बस में अचानक आग लग गई। इस दौरान पीछे से आ रही एक कार बस से जा टकरा गई। बस और कार दोनों धू धू कर जाने लगी। कार में सवार पांच लोगों की जिंदा जलकर मौत हो गई। मिली जानकारी के अनुसार हादसे में जिंदा जलकर मरने वाले पांच लोग कार में सवार थे। हादसा जनपद मथुरा जनपद के थाना महावन क्षेत्र में माइलस्टोन 117 के पास हुआ। बस आगरा से नोएडा की तरफ जा रही थी, तभी अचानक बस में आग लग गई। बस के पीछे आ रही कार भी जलती हुई बस से जा टकराई और देखते ही देखते वह आग का गोला बन गई। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार कार और बस टकराने के बाद धू धू कर जल उठी। राहगीरों ने बमुश्किल बस में फंसे लोगों की जान बचाई, लेकिन कार पूरी तरह आग का गोला बन जाने से उसमें बैठे लोगों को जिंदा नहीं निकाला जा सका। वहां से किसी राहगीर ने इलाका पुलिस को सूचना दी। मौके पर पहुंची पुलिस व एक्सप्रेस कर्मियों ने राहत व बचाव कार्य किया। हादसे के चलते यमुना एक्सप्रेस वे पर काफी दूर तक लंबा जाम लग गया। सूचना देने के काफी देर बाद भी दमकल की गाड़ियां मौके पर नहीं पहुंची। जब तक फायर ब्रिगेड की गाड़ियां पहुंची तब तक बस और कार दोनों जलकर खाक हो चुके थे। हादसे में जिंदा जल गए लोगों का अभी तक शिनाख्त नहीं हो पाई।